हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं टारगेट विद Chandra Institute, मैं हूं चंद्रभान। तो हम लोग बात कर रहे थे प्राचीन इतिहास की, और प्राचीन इतिहास में आ, हम लोगों ने पढ़ा था उत्तर वैदिक काल को। तो उत्तर वैदिक काल के फर्स्ट पार्ट में आ, हमने बात की थी आ, कि किस तरीके से आर्यों का विस्तार होता है और कैसे उनका विस्तार धीरे धीरे पूर्व पश्चिम से पूर्व की तरफ होता है, ठीक है। और हमने वहाँ पर कुरुक्षेत्र के बारे में जाना, कुरु और पंचालों के बारे में जाना था, महाभारत युद्ध के बारे में जाना था, और इसके पश्चात किस तरीके से उस सभ्यता में लौह धातु के इस्तेमाल की शुरुआत होती है और कैसे कैसे ये जो है दोआब के क्षेत्र में और गंगा यमुना का जो उत्तरी क्षेत्र है उस क्षेत्र में किस तरीके से आर्य अपना विस्तार करते हैं, कैसे अपना अधिकार जमाते हैं, इन सभी बातों को हमने उस वीडियो में जाना था। आज का ये जो वीडियो है उत्तर वैदिक काल पार्ट टू, ये अंतिम वीडियो है, इसमें हम पूरी तरीके से उत्तर वैदिक काल को पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आज इसमें हम लोग बात करेंगे, जिसको मैंने डिवाइड किया हुआ है तीन प्रकार की हेडिंग में। उत्तर वैदिक काल पार्ट टू भाग दो में हमने इसको तीन हेडिंग दी है। एक तो राजनीतिक संगठन कैसा था, इसका सामाजिक संगठन कैसा था, और देवता अनुष्ठान और दर्शन क्या इसकी फिलॉसफी थी, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। पॉइंट टू पॉइंट चीज़ों को मैंने नोट भी कर रखा है ताकि आपको नोट्स बनाने में समस्या ना हो। हालांकि जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूं कि रामशरण शर्मा सर की बुक के हिसाब से मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूं और यहाँ पर पूरी तरीके से अवधारणात्मक चर्चा होती है। हाँ, लेकिन साथ ही साथ परीक्षाओं को देखते हुए हम बीच-बीच में जो फैक्चुअल चीज़ें हैं, जो फैक्ट हैं, जो तथ्य हैं, उनको भी बीच-बीच में बताते चले चलेंगे, तो इससे भी आपको समस्या बिल्कुल नहीं होने वाली है। तो हम एक-एक पॉइंट पर बात करेंगे। सबसे पहले जो हमारी हेडिंग है राजनीतिक संगठन, अर्थात उत्तर वैदिक काल में की Polity कैसी थी, वहां का राजनीतिक संगठन कैसा था। तो जैसे कि हम ऋग्वैदिक काल में देखते हैं तो वहां के वहां अभी राजनीतिक संगठन उतना मजबूत नहीं हुआ था, चूंकि कबीलाई जीवन था, कबीले में रहते थे, खाना बदोश जिंदगी थी, स्थायी जीवन नहीं था, इसलिए वहां पर हमें कुछ ज़्यादा एक मजबूत राजनीतिक संगठन देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जब हम उत्तर वैदिक काल की बात करते हैं तो यहाँ पर काफ़ी कुछ बदल चुका होता है, काफ़ी कुछ चेंजमेंट यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। उसी के तहत हम राजनीतिक संगठन की बात करते हैं। जैसे कि पहले जब हम ऋग्वेद पढ़ते हैं तो सभा, समिति व विदथ, राजनीतिक संगठन में इनको हम शामिल करते हैं। और यहाँ हमने देखा था कि ये आ, ये जो संगठन है, ये जो आ, सभा समिति और विदथ है, इनमें स्त्री और पुरुष बराबर जो हैं भाग लेते थे और जो भी न्याय के काम हैं, जो विवाद विवादों का फैसला देना है, उन सभी का काम ये लोग किया करते थे। और जो कबीले का राजन या राजन होता था, मुखिया होता था, उसको ये सलाह मशविरा दिया करते थे। उसी के हिसाब से वो कबीला जो है, एक कबीले का प्रशासन चलता था।
लेकिन जब हम आते हैं uttar vaidik काल में, तो uttar vaidik काल में हम देखते हैं कि सभा समिति व विदत ये एक तरीके से ख़त्म हो जाती हैं, ये अंतिम सांसें गिन रही होती हैं, इनका यहाँ पर वो महत्व नहीं रह जाता है। हालांकि अभी ये जीवित रहती हैं, लेकिन वैसे ही जीवित रहती हैं जैसे कि अंतिम सांस चल रही हो। ठीक है, तो इस तरीके से हम देखते हैं कि सभा समिति थी, लेकिन अब इन पर पूरी तरीके से जो, जो संभ्रांत लोग थे, जो रा, राजा के लोग थे, जो राजा था, उसका पूरी तरीके से यहाँ पर वर्चस्व स्थापित हो जाता है, पूरा कब्जा हो जाता है इन समितियों पर, और उसी के हिसाब से अब न्याय निर्णयन व्यवस्था होती है। अर्थात सभा समिति का वो महत्व नहीं रह जाता जो कि ऋग्वैदिक काल में होता था। और साथ साथ हमने ये भी देखा था कि कई सारी ऐसी विदुषी महिलाएं थी जो कि इस सभाओं में इनको स्थान दिया जाता था, अब यहाँ पर वो भी चीज़ देखने को नहीं मिलती है। अर्थात सभा समितियों में महिलाओं को अब स्थान नहीं दिया जाने लगा। ठीक है, तो एक पूरी तरीके से अब यहाँ राजत्व का भाव पैदा हो जाता है, राजा का पूरा तरीके से अधिकार चलने लगता है यहाँ पर, हम ये भी देखते हैं। ठीक है, तो सभा समिति की स्थिति एकदम खराब हो गई थी, ना के बराबर इनकी स्थिति रहती है अगर संग, हम यहाँ पर राजनीतिक संगठन में बात करें तो। आगे हम देखते हैं सेकंड पॉइंट पे सत्ता का रूप। अब सत्ता का रूप कैसे होगा? जब यहाँ पर हम शुरुआत में देखते हैं ऋग्वैदिक काल में कि पहले एक कबीला हुआ करता था, धीरे धीरे अब क्या हुआ कि कई कबीले मिलकर के एक जन का जन का रूप लेते हैं। अब इस जन्म का मुखिया जो है राजन होता था, राजा होता था। तो धीरे धीरे क्षेत्र बढ़ते गए, क्षेत्र बड़ा होकर के एक बड़ा आकार लेता है, और जिसे हम पहली पहल बार यहाँ पर हम देखते हैं कि जिसके लिए उस क्षेत्र के लिए राष्ट्र शब्द का इस्तेमाल किया गया। तो सबसे पहली बार राष्ट्र शब्द का उल्लेख हमें uttar vaidik काल में मिलता है। ठीक है, तो यहाँ सत्ता का रूप कैसा था? अब सत्ता के रूप में अगर हम देखें तो सत्ता जो है यहाँ पर सत्ता का मुख्य केंद्र जो है वो राजा क्षत्रिय के हाथ में रहता था। पुरोहित जो है उसका प्रधान सेनापति हम कह सकते हैं वो रहता था। और इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि यहाँ पर सत्ता अब जो है कबीले के स्तर से उठ चुकी थी और एक प्रादेशिक स्तर पर आ चुकी थी, अर्थात अब एक बड़ा रूप धारण कर चुकी थी, वो कबीला नहीं रह गई थी, अब प्रदेश का स्थान यहाँ पर देखने को हमें मिलता है। ठीक है, तो कबीले के साथ साथ जो अन्य भी क्षेत्र थे उन पर भी पूरी तरीके से राजा का अधिकार हमें देखने को मिलता है। अर्थात कबीले से रूप परिवर्तन अब प्रादेशिक रूप में होता है, राष्ट्र शब्द का इस्तेमाल यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। और इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि राजा की स्थिति अब काफी मजबूत होती चली जाती है, क्योंकि काफी बड़े क्षेत्र में उसका जो है अधिकार हो जाता है।
इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि अब ये यहाँ पर अगर हम बात करें राजनीतिक संगठन में कि राजा की स्थिति मजबूत कैसे होगी, कैसे, क्या क्या स्थायी सेना थी, तो अभी भी यहाँ पर हम स्थायी सेना नहीं देखते हैं। जो जो कबीलों के जो लोग हुआ करते थे, जो कबीले अब राष्ट्र के रूप में बदल चुके थे, वहाँ के जो लोग हुआ करते थे, उन लोगों को अब जो है सेना में जब भी युद्ध की स्थिति बनती थी तो सेना में उनको भर्ती कर लिया जाता था। तो इस तरीके से अभी भी हम देखते हैं कि स्थायी सेना का प्रचलन नहीं था और किसी भी प्रकार के नगद वेतन की व्यवस्था नहीं थी। जब युद्ध होने की स्थिति आती थी तो लोगों को पकड़ करके ले जाया जाता था कि चलिए युद्ध करना है, और इस तरीके से युद्ध होता था। ठीक है, युद्ध जहाँ, युद्ध जो है अब यहाँ पर सिर्फ गायों के लिए नहीं होता है, ये भी बात जानते रहिए। अब एक बड़े क्षेत्र पर कब्जा करने के लिए भी युद्ध होता है, जैसे कि हम महाभारत युद्ध में देखते हैं। ठीक है, कि किसी क्षेत्र पर कब्जा करने के लिए, चूंकि अब इनका एक काम कृषि भी हो गया था, कृषि भी एक व्यवसाय हो गया था, कृषि से भी इनको कुछ प्राप्त होता था, इस वजह से अब जो है किसी भू, किसी भूमि पर कब्जा करने करना भी युद्ध का एक रीजन बनता है। ठीक है, तो सत्ता का रूप बदलता है और सत्ता के रूप में हम ये भी देखते हैं कि निचले स्तर पर प्रशासन ग्राम सभाओं में भी रहता है। निचले स्तर का जो प्रशासन था वो ग्राम सभाओं को दिया जाता है। ये ग्राम सभाएं अपने स्तर पर जो वाद विवाद होते हैं उन पर फैसला सुनाया करती थी। ठीक है, तो ऐसा हम देखते देखने को पाते हैं उत्तर वैदिक काल में कि सबसे निचले स्तर पर यहाँ पर हम ग्राम सभाओं को पाते हैं। इसके साथ साथ इस समय कर्मकांडों का बहुत ज़्यादा महत्व बढ़ गया और इन कर्मकांडों के महत्व के बढ़ जाने से राजा का भी महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ गया, वो शक्तिशाली हो गया। जैसे कर्मकांडों की अगर बात करें तो कर्मकांडों में क्या कई सारे यज्ञ होते हैं। जैसे कि कुछ यज्ञों के अगर आप नाम लें तो राजसूय यज्ञ आपने नाम सुना होगा, राजसूय यज्ञ एक नाम आपने सुना होगा वाजपेयी यज्ञ, और एक आपने नाम सुना होगा अश्वमेध यज्ञ। ठीक है, तो ये तीन प्रकार के जो यज्ञ हैं इनका हम उल्लेख यहाँ पर पाते हैं। अगर हम राजसूय यज्ञ की बात करें तो राजसूय यज्ञ कब करवाया जाता था? राजसूय यज्ञ जब राजा जो है सिंहासन प्राप्त करता था या जब उसका हम ये कहें कि उसका आ, उसको राजा बनाया जाता था, पद पर उसको बैठाया जाता था, तब ये जो है राजसूय यज्ञ करवाया जाता था। तो राजसूय राजसूय यज्ञ करवाने से ये माना जाता था कि जिस जिसको हमने राजा बनाया है उसको अब देव शक्ति प्राप्त हो गई, शक्तियां प्राप्त हो गई, ऐसा माना जाता था। ठीक है, और इन राजसूय यज्ञों को करवाने का जो आ, काम है वो पुरोहितों को दिया जाता था। ठीक है, वो काम कौन करते थे? पुरोहित करते थे। तो राजसूय यज्ञ के बारे में हमने जाना कि ये इसलिए कराया जाता था कि जिस जिस व्यक्ति को राजा बनाया गया है उस व्यक्ति को शक्तियां प्राप्त होती थी। ठीक है, इसके बाद हम अगर बात करें अश्वमेध यज्ञ की, तो आपने रामायण भी देखा होगा, रामायण में भी श्री रामचंद्र जो है अश्वमेध यज्ञ करवाते हैं। अश्वमेध यज्ञ में होता क्या था कि एक घोड़ा को छोड़ दिया जाता था और वो जिस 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 दिशा में वो जाता था, जहां जहां तक जाता था, उतने क्षेत्र में अगर कोई रोकता नहीं था उसको, ठीक है, तो उतने क्षेत्र में उस राजा का शासन माना जाता था, उसका अधिकार माना जाता था। अगर किसी व्यक्ति ने, किसी राजा ने, किसी किसी भी अन्य व्यक्ति ने उस घोड़े को रोका तो ये माना जाता था कि इसने राजा का विरोध किया है और उसको उस राजा से युद्ध करना पड़ता था। ठीक है, तो ये अश्वमेध यज्ञ, ये भी एक तरीके की राजा की शक्तियों का प्रदर्शन ही कह सकते हैं। इसके साथ साथ हम देखते हैं वाजपेय यज्ञ। वाजपेय यज्ञ में क्या होता था कि इसमें रथ दौड़ होती थी, घुड़दौड़ होती थी, रथ दौड़ाए जाते थे और राजा के जो लोग हुआ करते थे वो राजा ऐसे लोगों को चुनता था रथ दौड़ में जो बहुत ही बलशाली और बहुत ही अच्छे घोड़े जिनके पास थे, बहुत अच्छे रथ हुआ करते थे और जनता इस खेल का आनंद लेती थी और राजा के जो रथ थे वो सबसे आगे रहते थे और वो बाद में विजयी होते थे। तो इस तरीके से भी कह सकते हैं कि राजा का ये एक तरीके का शक्ति प्रदर्शन था। तो तीन प्रकार के यज्ञ हम देखते हैं उत्तर वैदिक काल में, राजसूय यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ और वाजपेय यज्ञ। इससे भी, इन कर्मकांडों से भी राजा की शक्ति, अपार शक्ति में वृद्धि उसके होती है, हम ये भी देखते हैं। और कुछ स्तर पर हम ये भी पाते हैं कि कर व नजराना जैसी स्थिति यहाँ पर हम देखते हैं कि राजा को मिलना शुरू हो जाती है। ठीक है, तो ये कर और नजराना जो है वो मिलना शुरू होता है, ऐसा हम पाते हैं। और इनको इकट्ठा करने का काम, हालांकि पहले भी राजा को स्वेच्छा से कुछ भेंट दी दी जाती थी, वो भेंट जिसे हम बलि कहते हैं, उसका उस शब्द का इस्तेमाल किया गया है बलि। क्या क्या कहा गया है? बलि। तो ये बलि का मतलब क्या है? कुछ भेंट, कुछ नजराना। तो पहले क्या था कि पहले स्वेच्छा से दिया जाता था राजा को, लेकिन अब राजा ने इसको अपना अधिकार समझ लिया। जैसे शुरुआत में अगर हम बात करें तो प्राचीन काल के इतिहास में जब हम पढ़ते हैं तो जब कन्या का विवाह किसी राजकुमार के साथ, राजकुमारी का विवाह किया जाता था, तो राजकुमारी के पिता जो हैं वो स्वेच्छा से अपनी खुशी से अपनी राजकुमारी को, अपने राजकुमार को कुछ दिया करते थे दान में। वो दान में जो चीज़ दिया करते थे, जो भेंट, उपहार, गिफ्ट वगैरह दिया करते थे, वो तो पहले स्वेच्छा से था, लेकिन आजकल भी हम देखते हैं कि वो जो स्वेच्छा से दी गई भेंट थी वो दहेज के रूप में एक अधिकार बन गई है। और आज के भी बहुत सारे ऐसे पुरुष हैं जो दहेज को अपना अधिकार मानते हैं। समाज में ये कुरीति आज भी व्याप्त है। ठीक है, तो देखिए वो जो स्वेच्छा से दी गई चीज़ थी एक भेंट थी वो आज दहेज का रूप धारण कर ली है। उसी तरह उसी तरह राजा को जो भेंट या बलि दी जाती थी वो स्वेच्छा से लोग दिया करते थे, चाहे वो वैश्य लोग हों या निचले क्रम के जो बाद में शूद्र कहलाते हैं वो लोग हों या शिल्पी हों, जो भी लोग, चाहे वो किसान हो, जो भी वर्ग राजा को स्वेच्छा से भेंट देता था उसे बलि कहते थे, वो स्वेच्छा से दिया जाता था। लेकिन अभी उत्तर वैदिक काल में इसका रूप परिवर्तन हो जाता है। अब यहाँ पर राजा ने इसको क्या बना लिया, अपना अधिकार बना लिया कि हमको ये भेंट देना ही पड़ेगा और जो नहीं देगा उसको दंडित किया जाएगा। तो इस तरीके से ये अधिकार के रूप में भी हम देखते हैं। और कर और नजराना जो संग्रह करता था उसके लिए एक शब्द मिलता है संग्रहित, संग्रहित्र, ठीक है। तो संग्रहित्र नाम का एक व्यक्ति या हम कह सकते हैं एक अधिकारी का उल्लेख मिलता है जो कि कर व राजस्व जो है वो इकट्ठा करता था। लेकिन यहां एक बात ध्यान देने योग्य है कि अभी राजस्व इकट्ठा करने जैसी बहुत बड़ी प्रणाली या सिस्टम का विकास नहीं हुआ था, ठीक है। यहां हम शुरुआत देखते हैं कि कुछ जो चीजें हैं, भेंट वगैरह जो भी टैक्स वगैरह जो वैश्यों के द्वारा दिए जाते थे उनको इकट्ठा करके कोई व्यक्ति राजा को सौंपता था। तो ऐसी शुरुआत हम यहां पर पाते हैं जो इकट्ठा करने वाला व्यक्ति रहता था उसे संग्रहित्री का नाम दिया गया है, ठीक है। राजा के बारे में बात करें तो राजा का निर्वाचन होता था, ठीक है। निर्वाचन के आधार क्या थे, किस आधार पर निर्वाचन किया जाता था। अब निर्वाचन होता था, इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि अभी राजतंत्र जैसी व्यवस्था हमें देखने को नहीं मिलती है, ठीक है। यहां पर अभी भी हम जनतंत्र देखते हैं, जैसे ऋग्वेद में कबीला था, कबीला कबीला भी एक तरीके के जनतंत्र का उदाहरण था। वैसे ही अभी भी हम यहां पर देखते हैं उत्तर वैदिक काल में कि अभी भी पूरी तरह से राजतंत्र जैसी चीजें नहीं थी। हालांकि पहले के कबीले में जो जनतंत्र था उससे अब के जनतंत्र में काफी फर्क देखने को मिलता ही है, ठीक है। तो यहां पर जो है राजा का निर्वाचन होता था। निर्वाचन का आधार क्या था कि वो शारीरिक तौर पर कितना बलशाली है और अन्य कौन-कौन से गुण उसके अंदर हैं। तो राजा वही बनता था जो शारीरिक तौर पर या अन्य गुणों के आधार पर श्रेष्ठ होता था, उसको बनाया जाता था। तो हम कह सकते हैं कि यहां पर जो है निर्वाचन इस तरह से होता था। लेकिन अब इसमें भी थोड़ा-थोड़ा परिवर्तन शुरू हो गया, क्योंकि आपने देखा कि ये जो भेंट या बलि है ये क्या थी, ये स्वेच्छा से पहले दी जाती थी, लेकिन अब राजा ने इसको अपना अधिकार बना लिया। तो अब कौन राजा ऐसा है जो ये नहीं चाहेगा कि हमें ये भेंट लगातार मिलती रहे। तो इसलिए अब राजा का पद आनुवंशिक होने लगा था, अर्थात राजा का लड़का राजा बनने लगा। और इसके पीछे का रीजन ये था कि जो भी भेंट मिलेगी, जो भी उपहार गिफ्ट वगैरह मिलेंगे वो उसके पुत्र को मिलेंगे। और इस तरीके से राजा का पद हम यहाँ पर आनुवंशिक देखते हैं। लेकिन अभी भी आप यहाँ पर ये नहीं कह सकते हैं पूरी तरीके से कि राजतंत्र जैसी व्यवस्था देखने को मिलेगी। अगर राजा, हम ये भी देखते हैं कि राजा का जो सबसे ज्येष्ठ पुत्र होता था उस ज्येष्ठ पुत्र को ही उत्तराधिकार बन, उत्तराधिकारी बनाया जाता था। लेकिन हम ये भी पाते हैं कि जो अगर कई पुत्र हैं, उन कई पुत्रों में से बड़ा पुत्र अगर निकम्मा है, वो उसके अंदर गुण नहीं है, वो श्रेष्ठ नहीं है, तो ऐसी स्थिति में दूसरे जो पुत्र हैं वो भी उत्तराधिकारी बन सकते थे। ये भी हम देखने को पाते हैं और ये पूरे प्राचीन इतिहास में आगे भी यहाँ तक कि मुगल काल में भी देखते हैं ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसी स्थितियां हम देखने को पाते हैं। तो राजा का निर्वाचन होता था, वंशानुगत व्यवस्था यहाँ पर शुरू हो जाती है, ठीक है। भेंट या बलि अधिकार बन गई थी, स्थायी सेना अभी भी नहीं थी, सत्ता का रूप जो है कबीले से प्रादेशिक के रूप में बदल गया था, सभा और समिति समिति का वर्चस्व नहीं रह गया था, ये एक तरह से खत्म हो गई थी, ठीक है। तो हमने यहाँ राजनीतिक संगठन में ये चीजें जानी कि किस तरीके से राजनीतिक संगठन था। आगे बात करते हैं सेकंड जो हमारा हेडिंग है सामाजिक संगठन। तो हमने राजनीतिक संगठन जाना, अब सामाजिक संगठन कैसे था, ठीक है। तो सामाजिक संगठन में हम ये देखते हैं कि समाज का अब यहाँ पर वर्गीकरण हम पाते हैं और वर्गीकरण पाते हैं चार वर्ण में, ठीक है। चार वर्णों में हम यहाँ पर वर्गीकरण पाते हैं। ये चार वर्ण कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ये चार वर्ण में समाज बदल चुका था, ठीक है। और ब्राह्मणों की स्थिति के बारे में अगर बात करें तो ब्राह्मणों की स्थिति कैसी थी कि 16 प्रकार के पुरोहितों का वर्णन मिलता है। 16 प्रकार के पुरोहितों का वर्णन का उल्लेख मिलता है, वर्णन मिलता है। उसका रीजन ये हो सकता है कि 16 प्रकार के संस्कार होते थे और हर एक संस्कार के लिए एक अलग पुरोहित होता था। लेकिन धीरे धीरे अब देखिए, पुरोहित ब्राह्मण भी पुरोहित होता था और भी लोग कई पुरोहित होते थे। तो 16 संस्कारों के लिए 16 प्रकार के पुरोहित होते थे और ये सारे पुरोहित ब्राह्मण नहीं होते थे, उन पुरोहितों में एक प्रकार का पुरोहित ब्राह्मण होता था। इस बात को समझिए, गौर करिएगा कि 16 प्रकार के पुरोहितों में एक प्रकार का पुरोहित ब्राह्मण होता था। लेकिन बाद में क्या होता है कि इस ब्राह्मण नामक पुरोहित ने बाकी सारे पुरोहितों को दबा दिया, कुचल दिया और अपनी स्थिति को मजबूत किया और प्रबल रूप से ये हावी हो गया और सब जगह पर सारे संस्कारों पर का काम करने का काम जो है ये ब्राह्मण वर्ग का जो पुरोहित है वो करने लगता है। तो ये भी हम चीज देखते हैं। कई बार हम ये भी देखते हैं कि वर्चस्व की लड़ाई में, अपने आप को प्रबल दिखाने की लड़ाई में क्षत्रिय और ब्राह्मण के बीच में भी मनमुटाव होता है, आपस में झगड़े भी हो जाते हैं। लेकिन ये झगड़े आपस में तब सही कर लिए जाते हैं, ये झगड़े को शांत कर लिया जाता है जब इनके सामने ये स्थिति पैदा होती है कि जो बाकी के नीचे के दो जो वर्ण हैं, वैश्य और शूद्र, जब इनसे सामना करना पड़ता था तो ऐसी स्थिति में फिर ये ब्राह्मण और क्षत्रिय आपस में अपने झगड़े को समाप्त करके सहयोगात्मक रूप से रहना शुरू कर देते थे। बाद में तो उत्तर वैदिक काल के अंत में तो ये बात एकदम मान ली गई थी कि ब्राह्मण और क्षत्रिय एक दूसरे के साथ सहयोगात्मक रूप से रहते हैं, एक दूसरे के साथ मिल करके रहते हैं, तभी इन दो जो वर्ण हैं इन पर वो अपना अधिकार जमाए रखेंगे और इन पर हमेशा कंट्रोल रखेंगे, नियंत्रण रखेंगे और इन पर अपना शासन चलाते रहेंगे। ये बात बाद में बिल्कुल सबके मन में आ गई, अर्थात सबके मन के मन में का मतलब क्या, क्षत्रिय और ब्राह्मण के मन में ये बात थी और दोनों सहयोगात्मक रूप से रहना शुरू करते हैं कि अगर हम दोनों मिलकर के रहेंगे तभी दो वर्गों पर हम पूरी तरीके से नियंत्रण स्थापित कर सकते हैं। अब बात यह है कि इन दो वर्गों पर नियंत्रण स्थापित करने का रीजन क्या था। रीजन ये था कि ये दो वर्ण, मैंने पहले भी बताया है कि ये दो वर्ण जो थे ब्राह्मण और क्षत्रिय, इनका उत्पादन संबंधी कार्यों में कोई योगदान नहीं था। ठीक है, उत्पादन ये कोई काम कर, करते नहीं थे, युद्ध करते थे। कोई काम नहीं करने का मतलब उत्पादन संबंधी काम नहीं करते थे, अर्थात जो भी विकास से संबंधित काम है, चाहे कृषि हो, पशुपालन हो, या जो भी शिल्प का काम हो, जो भी काम करने वाले लोग थे, जो उत्पादक लोग थे, वो नीचे के दो वर्ग वर्ण थे, एक वैश्य और एक शूद्र। और यही जो है पूरी तरीके से रा, राज व्यवस्था को चलाने में योगदान देते थे। तो अब अगर इनको नीचे दबा करके नहीं रखा जाएगा तो हमारा वर्चस्व कैसे कायम रहेगा। तो इस वजह से ब्राह्मण और क्षत्रिय दोनों मिलकर के काम करना शुरू कर देते हैं, हम ये भी पाते हैं। ठीक है, वैश्यों की स्थिति के बारे में बात करें तो वैश्यों की स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी। भले ही राज परिवार से ताल्लुक कुछ लोग रखते थे, कुछ वैश्य, लेकिन इनकी स्थिति आम जन जैसी थी, जन सामान्य जैसी इनकी स्थिति हुआ करती थी। इनका शुरुआत का जो काम था वो कृषि और पशुपालन देखने को मिलता है, लेकिन धीरे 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 आगे चल करके ये व्यापार को भी अपना लेते हैं। और ऐसा संभवतः हम पाते हैं, ऐसा कह सकते हैं कि उस समय राजस्व दे, देने वाला सिर्फ एक ही वर्ण था, वो था वैश्य। अर्थात राजा और ब्राह्मण, राजा और पुरोहित, ये दोनों की जीविका, ये दोनों लोग जीते थे वैश्य द्वारा दिए गए राजस्व पर। अगर वैश्य राजस्व नहीं देगा तो ऐसी स्थिति में इन लोगों का जीना दूभर हो जाएगा। और कई बार ब्राह्मण जो है और क्षत्रिय दबाव बना करके इनसे जो है राजस्व वसूला करते थे, दबाव बनाया जाता था, तो इनकी स्थिति बहुत ही अच्छी नहीं थी। हालांकि हम ये कह सकते हैं कि जो उपनयन संस्कार का जो अधिकार था, उपनयन संस्कार के अधिकार में तीन वर्ण जो हैं आपके, वो ब्राह्मण और क्षत्रिय और वैश्य, इन तीनों को उपनयन संस्कार का अधिकार था, ये तीनों अधिकारी थे। मैंने अगला पॉइंट भी दिया भी है कि उपनयन संस्कार के अधिकारी तीन वर्ण थे। ठीक है, तीन वर्ण कौन? ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। और ये यज्ञोपवीत भी धारण कर, करते थे, इनको यज्ञोपवीत धारण करने का भी अधिकार था। ठीक है, उपनयन संस्कार के बारे में बात करें तो एक यज्ञोपवीत जो होता है उसको पहना जाता है, आप देखते भी होंगे, जो ब्राह्मण होंगे वो जानते भी होंगे। ठीक है, जनेऊ धारण जिसको बोलते हैं, जनेऊ धारण किया जाता था। और इसके साथ साथ शिक्षा का भी अधिकार जो है इन तीन वर्ण को था। अब तीन, तीन वर्णों को इसलिए था क्योंकि पुरोहित को तो आपको मंत्रोच्चारण करना है, यज्ञ करवाना है, पढ़ना जरूरी है।
राजा को क्षत्रिय को पढ़ना इसलिए जरूरी है कि वो कैसे बाकी के लोगों पर अपना नियंत्रण स्थापित करेगा। वैश्य को पढ़ना इसलिए जरूरी है कि कैसे वो व्यापार करे, कैसे वो उत्पादन ज्यादा से ज्यादा करे ताकि बाकी के दो जो वर, वर, वर्ण हैं उनकी वो, उनको वो राजस्व अच्छे से दे पाए। इसलिए इन तीन वर्ण के लोगों को उपनयन संस्कार का यज्ञोपवीत धारण करने का अधिकार था, बट शूद्र जो चौथा वर्ण था उसको उपनयन संस्कार का अधिकारी नहीं बनाया गया। यहां से हम ये पाते हैं ये पहली शुरुआत है जहां पर तीन वर्ण और एक वर्ण के बीच में विभाजन रेखा खींच दी जाती है और यहां से शूद्र का जो स्थान है, शूद्र की जो स्थिति है वो दास जैसी होना शुरू हो जाती है। और यही एक रीजन बनता है कि बाद में इन्हीं शूद्रों में से कुछ लोगों को अछूत मानना शुरू कर दिया जाता है। तो ये शुरुआत है कि चार भाइयों में से तीन लोगों, तीन लोगों को उपनयन संस्कार का अधिकार दिया गया और बाकी एक को पढ़ने का अधिकार नहीं दिया गया। और यहीं से उसके दरिद्रता की स्थिति, उसको निम्न, उसके निम्न होने की स्थिति की शुरुआत हम देखने को पाते हैं। ठीक है, राजा की या क्षत्रिय की स्थिति के बारे में बात करें तो ऐतरेय ब्राह्मण, ऐतरेय ब्राह्मण किसका ब्राह्मण है? ऋग्वेद का ब्राह्मण है। तो ऐतरेय ब्राह्मण में हम देखते हैं कि ब्राह्मण के बारे में कहा गया है कि ब्राह्मण दान देने वाला होगा। ठीक है, ब्राह्मण कौन होगा? दान लेने वाला होगा, देने वाला नहीं, दान लेने वाला होगा। और जब चाहे तब क्षत्रिय या राजा इस ब्राह्मण को उसके पद से हटा सकता था। ठीक है, ये हम भी देखते हैं। वैश्य के बारे में ये ऐतरेय ब्राह्मण क्या कहता है कि वैश्य का काम था राजस्व का, राजस्व देना, अर्थात ये राजस्व का देनदार था, ये राजस्व देने का काम ही करता था और जब चाहे क्षत्रिय इसका शमन कर सकते थे, इसका दमन कर सकते थे। ठीक है, तो ये भी हम पाते हैं। शूद्र के बारे में हम ये देख कहते हैं, शूद्र के बारे में ऐतरेय ब्राह्मण क्या कहता है कि इसका काम क्या था? ऊपरी तीन वर्णों की सेवा करना, काम करना, और काम करना ही नहीं, काम करने के साथ साथ मार खाना भी इनका काम था। ठीक है, ये हम कहां पाते हैं? ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये ऐतरेय ब्राह्मण जो ऋग्वेद का ब्राह्मण है उसमें ये बात कही गई है। ठीक है, तो क्षत्रिय की स्थिति के बारे में हमें पता चलता है कि कितना वो महत्वपूर्ण स्थिति थी, कितना शक्तिशाली उसकी स्थिति थी कि ब्राह्मण को भी वो हटा सकता था और ब्राह्मण का काम क्या था? दान लेने वाला था। और इसका जो है हस्तक्षेप राजकीय कार्यों में भी हुआ करता था, एक महत्वपूर्ण पद था। ठीक है, तो जिसको ब्राह्मण जिसको चाहता था राजा उसी को पुरोहित वर्ग पर रखता था। वैश्य राजस्व का लेनदार देनदार था, वो सिर्फ राजस्व देने का काम करता था। ठीक है, शूद्र का काम था कि जो ऊपर के तीन वर्ण हैं उनकी सेवा करना, काम करना और इसके साथ साथ मार खाना।
ठीक है, इसके अलावा हम उत्तर वैदिक ग्रंथों में देखते हैं, उत्तर वैदिक कालीन ग्रंथों में देखते हैं कि तीन वर्ण और शूद्रों के बीच में ये विभाजक रेखा के रूप में काम करते हैं। हम ऋग्वेद की बात करें तो वहां वर्ण व्यवस्था की जो बात की गई है, मुख्य रूप से तीन वर्णों की अक्सर बात की जाती है वहां पर। वहां के वर्ण व्यवस्था का आधार कुछ और था, लेकिन यहाँ उत्तर वैदिक काल में इन वर्ण व्यवस्था का आधार पूरी तरीके से बदल चुका होता है। ठीक है, ये हम पाते हैं। हाँ, एक एक और वर्ग था जिसे हम रथकार कहते हैं। एक शिल्पकार हुआ करता था रथकार, जो रथ बनाने का काम करता था, रथ निर्माण का काम करता था। इसे भी यज्ञोपवीत धारण करने का अधिकार था, अर्थात ये भी जनेऊ धारण कर सकता था, क्योंकि राजा का रथ बना रहा है। अगर वो यज्ञोपवीत धारण नहीं कर सकता है, अगर उसे शूद्रों में डाल दिया जाएगा तो रथ को तो हमेशा छूना है, उस रथ में राजा बैठेगा। ठीक है, इसलिए इस रथकार की स्थिति अच्छी थी और ये यज्ञोपवीत धारण कर सकता था। तो अब यहां से एक चीज तो आपको समझ में आ रही है कि जो भी नियम, जो भी नियम, अधिनियम, रूल्स बनते थे वो पुरोहित वर्ग के द्वारा बनाए जाते थे, उसका पालन कर, करवाने का काम राजा का क्षत्रिय का होता था। और पालन कौन करता था? पालन वैश्य करते थे और शूद्र करते थे। ठीक है, हाँ, पिता का अधिकार, अगर हम सामाजिक संगठन की बात करें तो अब पिता का अधिकार, चूंकि हम पाते भी हैं कि वैदिक युग जो है वो पितृसत्तात्मक है, लेकिन उत्तर वैदिक काल में पिता की स्थिति और बढ़ जाती है, उसके अधिकार और बढ़ जाते हैं। वो अपने पुत्रों को या ज्येष्ठ पुत्र को उत्तराधिकार से वंचित कर भी कर सकता था या अपनी संपत्ति से बेदखल भी कर सकता था। वो जिसको चाहता था उसको अपने घर से निकाल सकता था। इतना उसकी उसकी शक्तियां बढ़ चुकी थी, पिता का महत्व बढ़ चुका था। अगर हम बात करें राज परिवारों में, तो राज परिवारों में जो राजा था, राजा जो पिता हुआ करता था, वो भी अपने ज्येष्ठ पुत्र को राजा बना सकता था या जिसको चाहे उसको बना सकता था। हाँ, लेकिन हमने यहाँ पर यह चीज़ ज़रूर देखी कि राज परिवार में श्रेष्ठाधिकार का प्रचलन हुआ। भले ही बड़े ज्येष्ठ पुत्र को राजा बनाया जाता था, लेकिन अगर वो ज्येष्ठ पुत्र, जैसा मैंने पहले कहा कि अगर वो गुणी नहीं है, अगर वो शारीरिक तौर पर मजबूत नहीं है और विभिन्न प्रकार के गुण उसके अंदर नहीं है, तो ऐसे में जो श्रेष्ठ होगा उसी को उत्तराधिकारी बनाया जाएगा। एक चीज हम आओ देखते हैं कि गोत्र व्यवस्था यहां पर हम देखने को पाते हैं। शुरू शुरू में गोत्र का अर्थ था गोष्ठ। क्या था? गोष्ठ। और इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि पूरे जहां पर पूरे कुल का गोधन पाला जाता था। याद रखिए, इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकता है गोष्ठ, गोत्र शब्द आया है गोष्ठ से, और गोष्ठ का अर्थ है जहां पर पूरे कुल का गोधन पाला जाता था। शुरू में यह अर्थ था, लेकिन उत्तर वैदिक कालीन काल में अब इस गोत्र का अर्थ बदल करके मूल पुरुष से हो गया। अर्थात हमारे जो मूल पुरुष होंगे, इसके बारे में पहले भी बता चुका हूं, वो मूल पुरुष के आधार पर गोत्र निर्धारण शुरू हो गया। और हम ये भी पाते हैं कि अब एक गोत्र में विवाह नहीं होगा, ठीक है, एक विवाह विवाह एक गोत्र में विवाह करने को को रोक दिया गया, रोकथाम लगा दी गई, ये भी हम देखने को पाते हैं, ठीक है। जीवन के चार चरण चरण स्थापित देखने को मिलते हैं। जीवन के चार चरण कौन कौन से? पहला जो है ब्रह्मचर्य आश्रम, दूसरा गृहस्थाश्रम, तीसरा वानप्रस्थ आश्रम और चौथा संन्यास आश्रम। हालांकि शुरुआत में जब हम छांदोग्य उपनिषद की बात करें तो वहां पर हम सिर्फ तीन प्रकार के आश्रमों का उल्लेख पाते हैं। तीन प्रकार के, पहले तीन कौन कौन से? ब्रह्मचर्य और इसके बाद गृहस्थ और वानप्रस्थ। संन्यास आश्रम ऐसा नहीं है कि संन्यास शब्द था नहीं, लेकिन हम यहाँ पर भी पाते हैं कि मुख्य रूप से तीन जो आश्रम हैं उन्हीं का उल्लेख मिलता है। हालांकि चारों आश्रमों का उल्लेख हम जाबालोपनिषद में पाते हैं। जाबाल उपनिषद जो है उस उपनिषद में चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है। और इस चारों आश्रमों को की समयावधि क्या थी? हर एक आश्रम की समयावधि 25 वर्ष रखी गई थी, अर्थात ब्रह्मचर्य का समय 25 वर्ष, 25 वर्ष तक सिर्फ शिक्षा ग्रहण करनी है। फिर इसके बाद गृहस्थ आश्रम में जब व्यक्ति प्रवेश करता था तो 25 साल तक वो गृहस्थाश्रम में रह सकता था, घर में अपना घर परिवार चलाता था। और उसके पश्चात फिर वो वानप्रस्थ में क्या था कि वो वनों में जाता था, वहाँ पर जो है शांति की खोज करता था, वो दर्शन के बारे में सोचता था, वो भगवान ईश्वर के बारे में चिंतन कर सकता था। ये तीन हम आश्रम देखते हैं। हालांकि इन्हीं वानप्रस्थ से एक और आश्रम निकला, संन्यास आश्रम। और संन्यास आश्रम का मतलब ये हो गया कि जब पूरा वो घर बार परिवार सब कुछ छोड़ करके संन्यास धारण कर ले। वानप्रस्थ का मतलब ये भी कह सकते हैं जब वनवास की स्थिति हो, जैसे श्री रामचंद्र जी को वनवास हुआ था, ठीक है, और इसके बाद महाभारत में आपने देखा था कि पांडवों ने भी को वनवास हुआ था। तो वानप्रस्थ का मतलब है जब वन में हम जाएं और वन में जाकर के भ्रमण करें, वन में जाकर के चिंतन करें, ठीक है। अब वो वन में जाने का रीजन स्वयं से भी हो सकता है या उनको जबरन भी भेजा जा सकता है, दो दोनों भी रीज़न हो सकते हैं। तो हम जीवन के चार चरण स्थापित पाते हैं यहाँ पर उत्तर वैदिक काल में। अगर हम बात करें स्त्रियों की स्थिति की, तो स्त्रियों की स्थिति जो है यहाँ पर बहुत ही पुरुषों से निम्न हो जाती है, अधीनस्थ ही रहती है, ठीक है। स्त्रियों की स्थिति यहाँ पर हम निम्न पाते हैं। तो हमने यहाँ पर देखा उत्तर वैदिक काल की सामाजिक जो स्थिति थी, सामाजिक जो संगठन था, वो किस तरह का हम यहाँ पर पाते हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं देवता अनुष्ठान और दर्शन के बारे में। तो यहाँ पर हम ये पाते हैं कि इस दौरान आर्य संस्कृति का जो केंद्र था वो उत्तरी दोआब का क्षेत्र हो गया था। यहाँ पर जो है पूरी तरीके से पुरोहितों ने, ब्राह्मणों ने आर्य संस्कृति का केंद्र स्थापित किया था उत्तरी दोआब में। और इस समय देवताओं में भी परिवर्तन देखने को पाते हैं हम कि अब देवता जो हैं इंद्र और अग्नि का स्थान महत्वपूर्ण नहीं रहा। इंद्र जो कि सबसे महत्वपूर्ण देवता हुआ करता था, जब हम ऋग्वेद की बात करते हैं, अग्नि की बात करते हैं, तो अग्नि जो है दूसरा सबसे प्रमुख देवता हुआ करता था, हम ये पाते हैं। वरुण की बात हम वहाँ पर पाते हैं, लेकिन जब हम uttar vaidik kalancient में देखते हैं तो uttar vaidik kalancient में अब सृजन का जो देवता था जिसे प्रजापति कहते हैं, सृजन का देवता प्रजापति, इसका महत्व बढ़ गया, ये सर्वप्रमुख देवता हो जाता है। और इसके साथ साथ शूद्रों के अगर देवताओं की बात करें तो पूषण, जो कि पशुओं की रक्षा करने वाला देवता था पूषण, वो शूद्रों का देवता हो जाता है। और इसी प्रकार जो है पशुओं का देवता रुद्र का भी महत्व यहाँ पर हम देखने को पाते हैं। ठीक है, हाँ, हालांकि अगर हम बात पशुओं की करें तो ये ध्यान देने योग्य बात है कि शुरू में जब हम ऋग्वेद की बात करते हैं तो सारे के सारे जो आर्य हैं वो गाय को पाला करते थे, लेकिन हम uttar vaidik kalancient में देखते हैं कि अब ये काम जो है वो शूद्रों के हवाले हो गया। ठीक है, पहले सारे आर्य गाय पालते थे, लेकिन अब यहाँ पर शूद्र पालने लगे और शूद्रों ने अपना एक देवता, क्योंकि अलग-अलग वर्ण हो गए तो अलग-अलग वर्ण के अपने अलग-अलग देवता हो गए। ठीक है, तो पूषण जो है वो शूद्रों को देवता कहलाए। यज्ञ में बहुतायत में बलि दी जाती थी, जानवरों की बलि दी जाती थी, और यही एक रीजन है कि पशुओं की मात्रा बहुत ही कम रह जाती है, बैलों की मात्रा बहुत ही कम रह जाती है। और मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि यही एक वजह थी कि खेती के लिए, खेती को जोतने के लिए बैल उपलब्ध नहीं हो पाते थे। और इसके साथ साथ जो घर में अतिथि आते थे उन अतिथि को गोघ्न कहा जाता था। क्या कहा जाता था? गोघ्न। गोघ्न। तो गोघ्न का मतलब क्या था? जो अतिथि आता था उसका स्वागत सत्कार करने के लिए गाय का मांस दिया जाता था, तो ऐसे अतिथि गोघ्न कहलाते थे। ठीक है, धार्मिक ज्ञान विज्ञान, ज्ञान विज्ञान पर, ज्ञान विज्ञान पर, धार्मिक ज्ञान विज्ञान पर पूरी तरीके से पुरोहित वर्ग का एकाधिकार था, चाहे वो अनुष्ठान हो, चाहे वो वैदिक नियम कर्मकांड हो, तंत्र मंत्र यंत्र हो, इन सभी का निर्माणकर्ता पुरोहित वर्ग ही था। तो ऐसा कहा जा सकता है कि इस वर्ग ने अपने फायदे के लिए बहुत सारे अनुष्ठानों और कर्मकांडों को बनाया होगा। ये संभावना बिल्कुल बनती है, इसको पूरी तरीके से खारिज नहीं किया जा सकता है। ठीक है, अब ये इतने सारे अनुष्ठान क्यों होते थे?
इतने सारे अनुष्ठानों के पीछे एक संभावना ये भी बनती है कि पुरोहित वर्ग के अंदर धन लोपुपता की भावना जरूर रहती होगी। जैसे एक उदाहरण लेते हैं हम राजसूय यज्ञ का। राजसूय यज्ञ जब क्षत्रिय किसी राजा के द्वारा करवाया जाता था तो जो पुरोहित राजसूय यज्ञ करवाता था उसको दो लाख चालीस हजार गायें भेंट में दी जाती थी। तो अब इससे आप समझ सकते हैं कि कौन ऐसा पुरोहित होगा जो ये नहीं चाहेगा कि उसे दो लाख चालीस हजार गायें ना मिले। और सिर्फ गायें ही नहीं, इसके साथ साथ जो दक्षिणा दी जाती थी यज्ञ में, उस दक्षिणा में दासियां शामिल होती थी, रथ, घोड़े, सोना, ये सब शामिल होता था, ये भी दिया जाता था। और कई बार तो हम ये भी पाते हैं कि कई बार पुरोहित वर्ग राजन्य वर्ग से अर्थात क्षत्रिय से राज्य के किसी हिस्से को ही मांग लेता था कि हमें यह हिस्सा दे दिया जाए। और इसका उदाहरण हम शतपथ ब्राह्मण में पाते हैं, जो कि शतपथ ब्राह्मण यजुर्वेद का ब्राह्मण है। इसमें कहा गया है कि अश्वमेध यज्ञ में उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम इन चारों दिशाओं को ब्राह्मणों को दे देनी चाहिए। चारों दिशाओं को देने का तात्पर्य ये है कि इन चारों दिशाओं में जितनी भी भूमि है, जितना भी क्षेत्र है, वो सब का सब पुरोहितों को दे देना चाहिए। इस बात का उल्लेख शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। हालांकि ये बात पूरी तरीके से लागू इस वजह से नहीं हो सकती है कि अगर पूरा क्षेत्र, चारों दिशाओं का क्षेत्र पुरोहितों को दे दिया जाएगा तो राजा क्या करेगा, राजा किस काम का रह जाएगा, वो किस क्षेत्र पे राज्य शासन करेगा, शासन प्रशासन चलाएगा। लेकिन ये बात तो ज़रूर साबित होती है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा भूमि चाहते थे, ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्र को अपने में हथियाना चाहते थे, प्राप्त करना चाहते थे, अर्थात मन में एक लालच की भावना जरूर रही होगी। ठीक है, लेकिन जैसे जैसे हम वैदिक काल के अंत की बात करते हैं तो फिर कुछ ऐसे ग्रंथ आते हैं जो कि इन कर्मकांडों का घोर विरोध करते हैं। यहाँ पर जितने भी ऐसे गलत कर्मकांड, रूढ़िवादी कर्मकांड थे, ब्राह्मणवादी कर्मकांड थे, उनको ये नकार देते हैं। वो ज्ञान की बात करते हैं, वो तर्क की बात करते हैं, वो ईश्वर की बात करते हैं, वो आत्मा परमात्मा की बात करते हैं, सबको एक भाव से देखने की बात करते हैं। ऐसे ग्रंथों को उपनिषद कहा गया। और दोस्तों, मैं एक बात बताना चाहता हूँ जो कि एकदम <clears throat> एकदम शाश्वत सत्य है।
क्या शाश्वत सत्य है कि अगर हमें अपने देश के कल्चर, संस्कृति को, अपने देश की फिलॉसफी को जानना है, हमारे ऋग्वेद के फिलॉसफी को जानना है, तो हमें उपनिषद पढ़ना चाहिए। उपनिषद ही सच्चे वो ग्रंथ हैं जिन्होंने वेदों की सच्चाई को दर्शाया है, वेद की सच्चाई के बारे में बताया है कि वेद का मतलब ये कर्मकांड नहीं है। वेदों में दिए गई विधियों का, वेदों में दिए गई परंपराओं का, नियमों का रीज़न ये कर्मकांड, रूढ़िवादी कर्मकांड कभी कतई नहीं हो सकते हैं। ये बात हमें उपनिषदों से पता चलती है और उपनिषद ही हमारे देश के दर्शन का मुख्य आधार है। युद्ध का कारण, जैसे मैंने पहले भी बताया है कि अब गाय को प्राप्त करना नहीं रह गया था, बल्कि कुछ क्षेत्र को कब्जा करना भी युद्ध का कारण बन जाता है। उसके पीछे का कारण यह है कि जब कुछ क्षेत्र में कृषि होना शुरू हो जाती है तो उससे थोड़ा बहुत जो है किसानों से, कृषकों से, व्यापारियों से कुछ बहुत राजस्व राजा को प्राप्त होता था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर टैक्सेशन सिस्टम लागू हो गया था, ऐसा बिल्कुल नहीं देखते हैं। क्यों? क्योंकि अभी कृषि उस उन्नत दशा में थी ही नहीं। उन्नत दशा में ना होने का रीज़न ये था कि जहाँ लकड़ी के फाल वाले हल का इस्तेमाल होगा तो आप सोच सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं कि खेती कैसे ज़्यादा उन्नतशील होगी, कृषि कैसे उन्नतशील होगी, किसान कितना समृद्ध होगा, नहीं हो सकता है। तो टैक्सेशन सिस्टम नहीं था, उसके ना होने का रीज़न ये था। और यही एक वजह है कि इस समय जो है राजतंत्र स्थापित नहीं हो पाता है, क्योंकि राजतंत्र को स्थापित होने के लिए टैक्सेशन सिस्टम होना चाहिए, एक स्थायी सेना होनी चाहिए और उस स्थायी सेना को नगद वेतन जैसी व्यवस्था भी होनी चाहिए। हालांकि हम जब और आगे बढ़ते हैं, जब हम मौर्य वंश, हर्यक वंश की बात करते हैं और मध्यकाल में जाते हैं, तो वहाँ हम पाते हैं कि अब टैक्सेशन सिस्टम अच्छी तरीके से लागू था। ठीक है, तो चाहे गुप्त वंश हो, मौर्य वंश हो, सातवाहन वंश हो, चाहे वो आपका कन्नौज का त्रिपक्षीय संघर्ष हो, चाहे मगध साम्राज्य की हम बात करें, सारे के सारे उन्नत महाजनपद होते हुआ करते थे, उन्नत साम्राज्य हुआ करते थे, जिसका आधार मुख्य रूप से कृषि द्वारा प्राप्त राजस्व हुआ करता था। लेकिन यहाँ ऐसी चीज़ अभी हम नहीं पाते हैं। ठीक है, कबायली समाज टूट गया था, जो कि ऋग्वेद में एक कबीले के रूप में समाज रहता था। उस कबीले में कई परिवार होते थे, उन परिवारों का अपना मुखिया होता था, कबीले का मुखिया राजा कहलाता था, राजन कहलाता था। ये सिस्टम यहाँ पर बदल चुका था, टूट चुका था। उसका रीज़न ये था कि अब कबीला चार वर्ण में बढ़ चुका था। इसको ऐसे समझ सकते हैं कि एक कबीले में रहने वाले कुछ परिवार या एक परिवार में रहने वाले चार भाई अलग-अलग कामों की वजह से अलग-अलग वर्ण में बट जाते हैं। तो इस तरीके से कबायली सिस्टम पूरी तरीके से चकनाचूर होकर के समाज हमारा चार वर्ण में विभाजित हो जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने उत्तर वैदिक काल को समझा, दो भाग में समझा। मैंने अपनी तरफ से काफ़ी कोशिश की है कि आपको उत्तर वैदिक कालीन समाज का, उसका राजनीतिक संगठन का, आर्यों के विस्तार के बारे में, यहाँ की स्थितियों के बारे में आपको एक अवधारणात्मक समझ स्थापित हो सके। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।